राहूल गांधी की भारत जोडो न्या यात्रा का आज दूसरे दिन है राहूल गांधी मड़ीपूर की इंफाल वेस्ट से यात्रा के शुड़ूआद कर चुके हैं आर इस बक्त वो वेस्ट इंफाल के सेखमई में है जिसे ही यात्रा सिक मैं पहुंची बहां इस्थानी ये लोगोनी जोरदार श्वागत किया है राहूल गांधी का इस दोरान कलाकारों द्वारा मडीपूर के पारंपरिक नत्य पेश किये गए बड़ी संख्या में कॉंग्रेस समर्थक नारेवाजी करती हुई नजर आए दरशल 2024 के लोक्षभाज चनौफ से ठीक पहले राहूल गांधी ने भारत जोड़ो नियायात्रा का एलान किया एक बार फिर से पार्टी को मजबूत करने की ये भरशक कोशिस है ये नियायात्रा 20 मार्शों तक चलीगी और 15 राजजियों में करीब 6600 किलो मीटर की दूरी तै करीगी एक दिन पहले यात्रा के आगास के दोरान राहूल गांधी ने केंदर सरकार पर मड़ीपूर को लेकर जमकर हमला बोला